लो एवरिवन हेलो मुंताहा कैसी हो यह ग्लासिस तो अच्छे लग रहे हैं कहां से लाई हो दुकान से अभी लेकर आई हो नहीं पहले के लिए वेते क्या ज्यादा दूप पढ़ रही है नहीं स्कूल सा रही है तो इसकूल का उनिफार्म दिखा उस तरह पीछे पीछे खड मुंता कराके लाई है मेरे लिए अपने बाई के रिए क्रिये क्योंकि अभी तक मैं मिस्तर से उठानी हूँ और मेरी तब्बे खराब थी तो मैं आज ओफिस जो है चार बजी जाओंगा तो यह आपके रिटन लाई है और कप्ड़ भी लाई है तो अभी मैं रेडी होंगा अब क्या टाइम हो रहे है अब ही टाइम हो रहा है 11 Stefan 1 । है मैं ठॉन थरिटी पर नमाज पढ़के आउगा तो यह तो है वाली जथी आए और ऊंडिय तो ब् highway तो बन дो बन्ती है ना तो आप mittelista में और मुन्तवा में नमाज पढ़के आउँ पिर चलेंगे बियानी ख आप सबसे दुआओं की दरफास हैं जो भी डेली के रिटीन होगी भी आपके साथ शीयर करूगा ठीक है मुंता अके और मैं हो गया हूँ रेडी नमाज के लिए तो चलें अभी मैं जा रहा हूँ नमाज के लिए और फिर मिने नमाज के बार लंच करना है लंच के बाद में चार बज़े आफ़स जाना है तो इस बज़ें दो बज़े 25 मिंट और मैं मुंता के साथ बार बिर्यानी खाने ज जा रहे हैं कि अगर आया हूँ तो बिल्डिंग में अंदेरा चाया हूए लाइट नहीं है मेरा कर टो अपर पराद चैहरा हूँ टो अपर्विश्क प्रायदी इसमाश चाहिए पाकिस्तन में ताकि कि अरां में आरां पहुunde है और क्योंकि प्राड़े वले दिन सब त्यार हो कि मासला एक सा नमाज पढ़ते हैं तो ऐसा हम फील होते है जैसे यह कम मुखा हो तो अभी मैं खोलता हूँ गेट अभी मैं अंदर आया हूँ तो हमाद यहां पर खेल लें और अभू जो हैं तो अभी मैं खोड़ी तर यहां प यहां पर एक से देगो आपको अपने ब्लोग को बता चुका हमाँ गांगा है हां इसका मूह तो मुझे याद है इसका मूह यह सब निकल लगे हैं तो अभी तो यह दिखें बन गया है वह हैंड़ी पास्वार नहीं देखेगा वैसे बोगन कर देखें तो अभी सब निकल लगे हैं ऑफिस से हो गए चुटी आज में ज्यादा विलॉग शूट नहीं कर पाया क्योंकि काम का फ्लक्स ज्यादा था और अभी मैं चैक आउट करके घर निकलने लगा हूं काफी कॉमेंट्स आयते काफी अरसे से के सितारा बाजी कि आप मैनेजर तो नहीं हो तो यह का अफिस में और कल जैसा कि आप देख सकते हैं विलॉग में मेरी इवनिंग शिफ्ट थी चार से बारा और बारा बचे मैं ऑफिस से चेक आउट करके घर गया हूं और घर जाके सिर्फ मैंने जो है कुछ घंटे नींद पूरी किये और वापिस सुबा आफिस आगया हूं तो उनकी हेल्प आउट करतों जब भी रिकॉर्इड होती है क्योंकि वह भी सब की हैल्प आउट करती है इविन कि उनने में काफी हैल्प आउट किये दूरिंग इनिशल डेज और अभी भी करती है इसी बात निया तो मुझे भी हल्प चाहिए थे तो सितरह बाजी आलवेज होती है तो इसी तरह उनको भी जैसे तैयबा की स्टडी से रिल्डेट या कोई हल्प चाहिए होती है तो इम आलवेज अवेलेबल कुछ स्पैंडिंग सेलिबरेशन भी थी जो मैंने करनी थी इस वीग जो मैं नहीं कर सका वो इसलिए क्योंकि कुछ लोग आ रहें गाउं स वो कौन लगे मैं अभी नहीं डिस्क्लोस कर सकता वो जब आएंगे तब आपको पता चल जाएगा लेकिन ये आपको बता चलों वो साजिद भाई के इलावा भी कुछ लोग है जो गाउं से आ रहें और उनके साथ मिल की जो है सेलिबरेशन करूंगा क्योंकि मैंने सुच तो इंचा ब्यूंकि मैंने सुच जो है तो उसमें गाउं से भाई भी सुच इसे साथ समuseं करें औरू सार। बहुत आपको पता चल ज़ा का मैं कॉर्ग करें टोर एक बूट जा जालिए घर रहें तो इसमें इनल्यौ अधक्या उत्या प्राग्स के साथ ज है आज्ừ मैं अ अपनी आफ संडे को लिए और संडे को आपको बदा है कि पाकिस्तान वर्सिस इंडिया बिग क्लैश मैच है और उसके लिए जो ना मैंने दो हफते पहले ही ऑफिस में इंफॉर्म कर दिए था कि मैं 23rd October को वीकली आफ करूंगा तो वीकली आफ मेरी संडे को होगी तो आपको कोशिश करता हूं कि पॉजिटिफ कॉंटेंट्स बनाओं और जो मैसेजिस आपके आते हैं उसको जो अगर जैसे ज्यादा तर मैसेजिस अगर किसी एकी टोफिक भी हो तो मैं कोशिश करता हूं अपने वीलॉग में जो है आके किलियर कर दूँ तो आज के विलॉग में यह किसी के साथ मैं करता हूं आज का विलॉग हैं अमीद है आपको बसंदाया होगा और अगर आपको बसंदाया तो मेरी वीडियो लाइक चैनल सबस्क्राइब और शियर भी जरूर कीजिएगा तो इंशाला आप सबसे मुलाकात होगी मेरे नेक्स्ट विलॉग में तब तक के कि एफश में थाज कई चैनल सबस्क्राइब ठाऊब जो फिलॉग में तो participants